त्रेन के बारे में इनका दिल जो दिल अंदर का दिल है न यह सोच रहे कि कब वे ट्रेन आ जाये बढ़ जाये जल्दी से निकल जाये क्योंकि और भाईया को हमको लग रहा है भाईया पांच साथ दिन हो गया होगा ना कि अधर बोरा भी स्तर रुखाय है और हमारे आजाद विये चल दिये हैं अपने आने वाली है अभी पूर में टिकट अम लोग तो दिफोर आफ तजार लोग जहां आमारी फोगी लगे लिए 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 लग रहे तरह थंड़ा लग रहे है इसदर थंड़ा था थोड़ा घ और किसना देर मजाएगी तो गाइस आप लोग बने रहे है और नया भारत व्लोग में आपका श्वागत है और चैनल को सब्क्राइब लाइक कमेंट सेयर करना ना बुले और आजाद भया का जो बैग है हमको लग रहा है चानिश किलो सा कम करने हैं तो अब खुशी का बात यह है कि ट्रेन का अलाउंसमेंट हो रहा है और ट्रेन जो है थोड़े देर में प्लाटफार्म नमबर एक पे आ जाएगी और बने यह व्लोग में आजाद भया फार करक दिया है गर्मी मदवडा दिया है ना खाना खाए ना चाय पी ना पानी पी ए एक चीज और बता दू आजाद भया चल लाए है तारा पैसा सुन लेंगे थोड़ एक जो है और अधान थंड़ा थंड़ा है अजाद भया क्या थंड़ा थंड़ा एक चल ला है तो आप देख सकते हैं यह ट्रेन का नजारा और मैं अंदर आ चुका हूं और थोड़ा सा भी ट्रेन आई है तो लो बहुत तेजी से हमको समझ में आ गया था है जानते हैं थोड़ा सा भीडबाण रहता है और दो 35 का समय हैं अब मैं नीचे उतर चुका आउं और भाईया का भी 4 में वो था भाईया आप जा रहे अपने घर और और मैं अपने निकल लाओं मेट्रो से उस्तमनगर तो गाइस आप लोग ब्लोग में बने रही है और ब्लोग में मैं दिखाऊंगा और विची जे तो गाइस यही सपत करांटी ट्रेन है जो दो बच के 50 मिनिट पर चलती थी अभी दो बच के 52 मिनिट पर ये अनंद भिहार र मेरा too सिस्तमनगर तो यहां से मैं निकलूँ गार बहार निकलने के बाद मेट्रों लूगा अब मेठ्रों से सीधा में पहूंचँगा उत्मनगर और हुतो मेरे को जहाना है आपको देखाउंगा तो मैं बतादेता हूं आप भीधर-देस मैं बाहर निकल लाओं और बाहर के बाद मैं फिर अपना मेट्रो मेट्रो के पास जाऊंगा और मेट्रो से जाने के बाद मैं पहुंचूंगा उत्तम नगर तो आप देख सकते हैं यह अनन्द भिहार मेट्रो इस्टेशन तो यह अनन्द भिहार का मेट्रो इस्टेशन है और सामने रेल्व इस्टेशन है होगी तो मैं नहीं जाओगा फिर कोई और से अनन्द भियार का और इसना लंबा लाइन लगा है आप देख सकते हैं चेक-इन के लिए लाइन लगाया और मैं भी इस लाइन में लगता हूँ और डिकत तो होगा वगर क्या करा जाए लाइन में लगते हम भी लाइन में लगते और आजहें दूर में नहीं जाओंगा इसलिए बहुत भीड़ हें तो मैं यहां से निकलूंगा और फिर लुक्त ह्यादょ क्ला कि धंर अरिब टूर में Ge diz क्उंज्छ बता देता हूं अभी उधर भीड़ तो आज भीड होता भी है कभी नहीं भी होता है तो आज भीड है क्योंकि अनन्द ब्यार तो मेरा आना जाना बराबर लगा रहता है है तो गाईश सबस्सक है रही है नहीं भारत ब्लोगर में मैं आपको और आगे देखाब ऑन मांगा है जो जवान है और शीटाता है गता तो चेकार लएतिधि जैन तो मिरा चाटski पो ज्रहा जाना है दोनों तरफ लाइन लगा था और 5-7 मिनट बेट करना पड़ा आ गए अंदर और एक्स लेटर का परियुक कट्टा हूं और उपर लगता हूं मैं चीज बता देता हूं अभी मैं हूं अनन्द बियार मेट्रो इस्टेशन पे तो यहां पे थोड़ा सबीड है तो भी गाड़ी इस समय पे आती है ट्रेन कोई लेट आती है और मेरा मेट्रो आ गया है में मेट्रो अगंदर अभी जाए मैं उस्तम नगर पहुंच चुपा हूं अब उस्तम नगर पहुंचने के बाद दोकान से मैं मिठाई ले रहा हूं मैं जा रहा हूं अपने सिश्टर को वा अब बाहर निकल चुका हूं और चार इस्टेट घूमने के बाद अब मेरा दिल्ली में नंबर है और दिल्ली में मैं घूम रहा हूं और इसमें दिल्ली का कर्मी तो आपको पताई है दिल्ली में जीतना ठंडी पढ़ता उतना कर्मी भी पढ़ता है और यह उत्तम नगर के तो आप देख सकते हैं एक बार यहां पर आकर बिजिट कर सकते हैं उत्तम नगर मेट्रो स्टेशन के नीचे मैं जब जा रहा है तो मेरे को रास्ते में मिल गया तो मैं आपको देखा रहा हूँ और बहुत सारा यहां कपड़े के दुकान लगे हुए हैं और हमको लग रहा है कि आज ही लगाएं तो गाइस मैं अपने सिश्टर के घर पहुंच चुका हूँ और मेरी शिश्टर नास्ता ला दिय है और नास्ता करने के बाद फिर करेंगे थोड़ा सा रेश्ट, रेश्ट करने के बाद फिर उटते हैं तो फिर आपको कुछ नया देखाते हैं ब्लोग में बने रही